दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे BALL PEEN HAMMER के बारे में। Ball peen hammer hand hammer या फिर SMITH HAMMER का एक टाइप होता है और इसे हम मशीनिस्ट हैमर के नाम से भी जानते हैं। इसका प्रयोग हम fitting shop, smithing shop, sheet metal shop, machine shop में स्ट्राइकिंग टूल के तौर पर किया जाता है। BALL PEEN HAMMER का प्रयोग हम क्यों करते हैं? इस टाइप के हैमर का प्रयोग हम वर्क पीस या कोई सीट को स्ट्रेट करने में, चीपिंग प्रोसेस के दौरान, फिटिंग प्रोसेस के दौरान, पंचिंग या फिर रिवटिंग के दौरान इसका इस्तेमाल किया जाता है स्ट्राइकिंग करने के लिए। अब जैसा कि जब हम क्रैंक पिन को क्रैंक में रिवटिंग करते हैं तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, शाह की स्ट्रेटनिंग करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जब हम इसका प्रयोग करते हैं तो उस समय हमें कुछ सावधानी रखनी पड़ती है। जैसे यहाँ पर एक सीट के ऊपर फ्लैटनिंग या स्प्रेडिंग वर्क किया जा रहा है, तो इस दौरान जब भी स्ट्राइक करते हैं तो इसका जो फुल फेस है वो स्ट्राइक करना चाहिए, वही सही तरीका है हैमरिंग करने का, ना कि इस तरह से, ये इनकरेक्ट है। इस तरह से हम जब भी एंगल पर करेंगे, एंगल पर जब हमें जैसे टेपरिंग करनी है या फिर ड्राइंग डाउन करनी है या नेकिंग करनी है, तो उस समय हम इसे एंगल पर हिट कर सकते हैं, एंगल एक एंगल पर स्ट्राइक कर सकते हैं वर्क पीस को। और जैसे कटिंग करते हैं तो कटिंग करते समय स्टार्ट हम इस साइड से लेंगे और फिनिशिंग इस साइड से करेंगे, तो इस तरह से कार्य किए जाते हैं। अब बात करते हैं जो BALL PEEN HAMMER है, इसका ये नाम BALL PEEN HAMMER कैसे पड़ा। इसमें एक्चुअली क्या होता है कि दो हेड होते हैं जो हैमर होता है, इसका जो ये फ्लैट बिल्कुल पोर्शन होता है उसे हम फेस कहते हैं, और फेस के अपोजिट जो नेक्स्ट पार्ट होता है उसे हम पीन कहते हैं। अब ये जो पीन है इसकी जो शेप है बिल्कुल बॉल की तरह होती है या फिर स्फेरिकल होती है, राउंडेड फॉर्म में होता है, तो इस शेप के आधार पर ही इसे BALL PEEN HAMMER कहा जाता है। इसका प्रयोग हम जब भी हमें कोई ऑर्डिनरी लाइट वर्क करना है मेटल वर्किंग में तब इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं इसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं। तो जैसा आपको डायग्राम में नजर आ रहा है, सबसे पहले हमने स्टार्ट की है पिन से। ये इसकी राउंडेड शेप होती है, बॉल शेप होती है, स्फेरिकल शेप होती है। उसके बाद ये इसकी नेक होती है, यहाँ पर ये आई होती है जिसमें हम हैंडल को इंसर्ट करते हैं, और ये चीक होता है। यहाँ से लेके बॉटम तक का पोर्शन को हम पोल कहते हैं, और ये जो फ्लैट पोर्शन होता है इसे हम फेस कहते हैं। बेसिकली जो स्ट्राइकिंग की जाती है इस हैमर के द्वारा वो या तो फेस से की जाएगी या फिर पिन से की जाएगी। यहाँ पर एक वेज का हम इंसर्ट करते हैं। वेज बेसिकली ये स्टील का बना होता है जिसे हम हैंडल में इंसर्ट करते हैं, क्योंकि जब भी हम हिट करेंगे, स्ट्राइक करेंगे हैमर से, तो उस दौरान जो हैंडल है वो इस पार्ट से बाहर ना निकले, इसलिए वेज को इसमें इंसर्ट किया जाता है ताकि प्रॉपर यहाँ पर फिटिंग बनी रहे। और जो हैंडल है ये वुड का बना होता है, मोस्टली इसमें शीशम की लकड़ी या फिर जो सॉलिड बैम्बू है उसका इस्तेमाल किया जाता है हैंडल के रूप में। और ये जो पोर्शन होता है ये फोर्ज्ड स्टील का, हाई कार्बन स्टील का ये बना होता है। अगर हम बात करते हैं इसके वेट की कि इसका वेट कितना रहता है, तकरीबन ये पॉइंट टू फाइव के जी से लेकर टू के जी तक इसका वेट हो सकता है। और जो आई होती है इसकी शेप ओवल भी हो सकती है और इसकी शेप इलिप्टिकल भी हो सकती है। और जो BALL PEEN HAMMER है ये बेसिकली हम जब भी, जैसे हमें यहाँ पर अगर बात करें जो रिविट हेड है उसे काउंटर सक होल में जब उसको स्प्रेड करना होता है तो हम बहुत लाइट ब्लो करते हैं, लाइट हीटिंग करते हैं, लेकिन वो फास्ट स्पीड पे की जाती है, तो वो बॉल पिन के द्वारा बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया HAND HAMMER का एक टाइप BALL PEEN HAMMER, कि इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं, इसका वेट कितना होता है, किस मटेरियल का ये बना होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।